हेलो एंड welcome, आपका एक बार फिर से स्वागत है sportzcraazy पर। मैं हूं आपके साथ हिमांशु द्विवेदी। आज हम बात करने वाले हैं World Test Championship Final मुकाबले के लिए जो कि खेला जाना है इंडिया और Australia के बीच। आईपीएल का सीजन अब खत्म हो चुका है, चेन्नई सुपर किंग्स पांचवी बार विजेता बन चुका है। अब सारे इंडियन फैंस यूनाइट होकर इंडियन टीम को सपोर्ट करेंगे और चाहेंगे कि 2013 के बाद से जो सूखा पड़ रखा है ट्रॉफी का, आईसीसी ट्रॉफी का, वो अब इंडिया में वापस आए, एक बार फिर से World Test Championship India जीते। हालांकि मैं आपको बताऊं, दोनों टीमों में से जो भी ये अपने test match अपने नाम करेगा वो अपना ट्रॉफी कैबिनेट पूरा कर लेगा। भारत के पास ये दूसरा मौका आया है लगातार। पिछली बार न्यूजीलैंड के हाथों उन्हें, उन्हें हार का सामना करना पड़ा था और इस बार उनके पास एक बार फिर से मौका है कि WTC के इस test match को वो अपने नाम करें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो कौन से 11 खिलाड़ी हैं भारत की तरफ से जो आपको मैदान पे उतरते हुए दिख सकते हैं, ओवल के इस ग्राउंड पे वो उतरते हुए दिख सकते हैं और जो एक उम्मीद है कि भारत इस सपने को पूरा सपने को पूरा करे, इस TEST, TEST match को अपने नाम करे, वो कौन से 11 खिलाड़ी पूरा कर सकते हैं। तो एक लिस्ट बनाई है हमने जिसे जो हम आपसे शेयर कर सक, करना चाहते हैं, जिसमें वो इन, उन 11 खिलाड़ियों के नाम है, उनके कुछ रिकॉर्ड्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं जो हमारे कप्तान है Rohit Sharma. जी हाँ, Rohit Sharma जो ये कप्तान है, इनके ऊपर बहुत फैंस की उम्मीद होगी। चार मैचेस में इन्होंने 368 रन बनाए थे जब आखिरी बार इन्होंने England का टूर किया था और 52 की एवरेज थी। तो इंडियन फैंस को उम्मीद होगी कि ये स्टार्ट अच्छा दें एक इंडियन टीम को, ताकि इनके स्कोर के नींव पर एक अच्छा इनिंग, जो इनिंग स्कोर है वो बिल्ड हो सके और Australia को प्रेशर में डाल सके। WTC 23 साइकिल के भी बहुत अच्छे कंसिस्टेंट परफॉर्मर रहे हैं ये। दूसरे ओपनर की बात करें तो शुभमन गिल। जी हाँ, केएल राहुल की एब्सेंस में अब आपको शुभमन गिल ही ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे Rohit Sharma के साथ। उन्होंने उनका हालिया फॉर्म भी बहुत अच्छा चल रहा है, चाहे वो आईपीएल की बात कर लीजिए या TEST की बात कर लीजिए या ओडीआई की बात कर लीजिए। उनके आखिरी test match जो उन्होंने अहमदाबाद में खेला था Australia के अगेंस्ट, उसमें भी उन्होंने सेंचुरी मारी थी। तो शुभमन गिल से फैंस को बहुत उम्मीद होगी कि जो प्रिंस ऑफ इंडियन क्रिकेट जिन्हें कहा जाता है वो WTC के इस फाइनल मुकाबले में भी डिलीवर करें। उनके England में रिकॉर्ड्स वैसे ज़्यादा अच्छे रहे नहीं है, उन्होंने दो मैचेस में 57 रन ही बनाए, पर उस टाइम के फॉर्म और अब के फॉर्म में बहुत अंतर आ चुका है। इस बार आपको परफॉर्म करते हुए दिख सकते हैं। तीसरे हैं चेतेश्वर पुजारा। जी हाँ, चेतेश्वर पुजारा का एक्सपीरियंस और काउंटी क्रिकेट की जो फॉर्म चलते आ रही है, इंडियन क्रिकेट टीम एक बिल्कुल देख, देखना चाहेगी कि पुजारा यहाँ पे परफॉर्म करें और जो एक मोस्ट रिलायबल Test क्रिकेटर माने जाते हैं इंडियन टीम के, वो इस मैच में चले। और Australia के सामने तो उनके वैसे भी रिकॉर्ड अच्छे रहे हैं, Australia की गेंदबाजी को काफ़ी परेशान करते हुए आए हैं। वो चाहे उनके सामने जितनी बॉलें वो टिकना हो या जो भी एक उनको काउंटर, जब Australia के बॉलर्स होते हैं वो अपने गेंदबाजी से परेशान कर रहे होते हैं तो दीवार की तरह डटे रहते हैं वहां पे और एक इनिंग्स बिल्ड करते रहते हैं।
उनके England में भी काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड रहे हैं। पंद्रह टेस्ट में उन्होंने आठ सौ उनतीस रन बनाए और इस मैच में भी उम्मीद होगी कि उनसे अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिले। चौथे नंबर पर आते हैं जो इंडियन क्रिकेट के अब तक के सबसे बेस्ट बैट्समैन माने जाते हैं, करंट बेस्ट बैट्समैन माने जाते हैं Virat Kohli. जी हाँ, किंग कोहली अभी हालिया फॉर्म उनका काफ़ी अच्छा जा रहा है। आप सेंचुरीज बनानी उन्होंने वापस स्टार्ट कर दी है। आईपीएल में बैक टू बैक सेंचुरी मारी उन्होंने। आखिरी test match जो खेला था Australia के अगेंस्ट, उसमें भी उन्होंने सेंचुरी मार के जो उनका फॉर्म था वो उसको अच्छा किया है। रिकी पॉन्टिंग ने भी एक स्टेटमेंट दी थी कि Virat Kohli का विकेट जो होगा वो प्राइस विकेट होगा Australia के लिए। अगर वो उनका विकेट लेने में कामयाब रहते हैं तो बिल्कुल ही वो test match मैच को या WTC के फाइनल को जीतने में कामयाब हो सकती है Australia की टीम। और कोहली के रिकॉर्ड वैसे बात कर रहे हैं Australia के सामने तो काफ़ी अच्छे रहे हैं उनके रिकॉर्ड। हम देखें तो 24 test match खेले उन्होंने, जिसमें 2000 लगभग लगभग 2000 के अराउंड उन्होंने स्कोर किया है। तो इसमें भी उम्मीद होगी इंडियन फैंस को कि उनका बल्ला फिर से चले, फिर से गरजे और इंडियन एक अच्छा जो WTC का फाइनल है वो जीतने में मदद करें। पाँचवें नंबर पर आते हैं अजिंक्य Rahane. जी हाँ, पूर्व वाइस कप, कप्तान रह चुके हैं ये इंडियन टीम के। हालांकि जनवरी 2022 से इनको टेस्ट टीम से में जगह नहीं मिली थी, पर हाल ही के आईपीएल फॉर्म और जो डोमेस्टिक फॉर्म रहा है इनका, वो एक मेन कारण रहा है जो इनके टेस्ट स्क्वाड में वापसी हुई है। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो भी बनाई है, आप चाहे तो उसको देख सकते हैं, इसमें आप, आपको लिंक मिल जाएगा उसका। और जो उन्होंने उनका फॉर्म रहा है आईपीएल का, तो कुछ मीडिया सोर्स का ये भी कहना है कि एम एस धोनी ने रिकमेंड किया कि हाँ आप अजिंक्य Rahane के साथ आगे जा सकते हैं, वो अच्छे फॉर्म में चल रहे हैं। प्लस उनका जो एक्सपीरियंस है वो बेहद काम आएगा, उनके Australia के अगेंस्ट रिकॉर्ड भी अच्छे रहे। आपको याद होगी वो इंडियन बॉर्डर गावस्कर सीरीज जो होगी, जो Virat Kohli के एब्सेंस में उन्होंने कप्तानी की थी और दो एक से उस सीरीज को जीता था। क्या बेहद खूबसूरत सीरीज थी वो, उसमें किसी ने उम्मीद नहीं की थी कि इंडिया उस सीरीज को जीत भी सकता है, जैसा उन्होंने पहला मैच हारे थे Virat Kohli की कप्तानी में, पर जिस तरीके से उन्होंने टीम को संभाला, टीम को लीड किया, इतने प्लेयर चोटिल हुए, तो वो दर्शाता है कि अगर वो एक जो एक्सपीरियंस प्लेयर है वो बिल्कुल इतने बड़े मुकाबले में काम आ सकता है आपके। अगली बात करें तो अगली है रविंद्र जडेजा। जी हाँ, ये जो आपके तलवारबाज जडेजा है या तलवारबाजी जिनको अच्छी आती है, जो थ्री डायमेंशनल प्लेयर है। अभी हाल ही में सीएसके को आखिरी दो बॉल पे बाउंड्रीज मार के सीएसके को अपना पांच पांचवी ट्रॉफी भी जितवा के आ रहे हैं। तो फैंस को इनसे बेहद काफ़ी उम्मीद होगी। इनकी जो गिनती होती है वो बहुत अच्छे ऑलराउंडर में की जाती है, one of the best allrounder है ये at the at the present. और इनका खेलना इसलिए भी बेहद ज़रूरी है क्योंकि आप टॉप पाँच या छः बल्लेबाज देख लीजिए तो कोई लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन नहीं है, तो रविंद्र जडेजा का खेलना एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं। उनके हाल ही के रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे रहे हैं, एक गन फील्डर भी हैं वो, तो काफ़ी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं वो टीम को। और WTC साइकिल की बात करें तो छह सौ तिहत्तर रन बनाए उन्होंने इस साइकिल में और तैंतालीस विकेट लिए हैं। तो उनका खेलना इस मैच में और ऑलराउंड परफॉर्मेंस से बिल्कुल उम्मीद कर रहे होंगे इंडिया फैंस की वो ऑलराउंड परफॉर्मेंस दे और इंडिया को जीतने में मदद करें जैसे WTC का ये मैच।
अगले आते हैं हमारे विकेट कीपर जो आते हैं वो के एस भरत। ज़्यादा एक्सपीरियंस रहा नहीं है के एस भरत के पास, पर पंत की गैर मौजूदगी में इनका अच्छा परफॉर्म करना एक इनके लिए अच्छा चांस है कि वो इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें और इंडियन टीम में अपनी जगह बनाएं। हालांकि इन्होंने चार test match ही खेले हैं जिसमें 101 रन बनाए इन्होंने, आठ डिसमिसल्स किए हैं इन्होंने। तो पर ईशान किशन और अगर हम के एस भरत के बीच में देखो तो के एस भरत ही आपके मेन विकेट कीपर आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अगली बात करें तो शार्दुल ठाकुर वर्सेस आर अश्विन में थोड़ी कंफ्यूज थे हम कि कौन सा प्लेयर आगे जा सकता है, पर हमें ऐसा लग रहा है कि शायद इंडियन टीम चार बॉलर, फास्ट पेस बॉलर्स और एक स्पिनर्स के साथ स्पिनर के साथ जाए तो आपको शार्दुल ठाकुर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। हालांकि काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड उनके रहे हैं, उनके जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट आप देख लीजिए गाबा का वो मैच था जिसमें उन्होंने half century beautifully half half century बनाई थी, या England के अगेंस्ट जिसमें इंडिया ट्रबल में था तो दोनों इनिंग्स में उन्होंने हाफ सेंचुरी बनाई थी। और उनके लक का कह लीजिए या उनकी मेहनत कह लीजिए या कोई ट्रिक कह लीजिए कि वो हमेशा क्रूशियल मोमेंट पे आपको विकेट लेकर देते हैं शार्दुल ठाकुर। आपको याद होगा वो चौथा test match जिसमें England की कोई विकेट नहीं गिरी थी तो पहली विकेट भी उन्होंने ली थी और उनके रिकॉर्ड्स भी अच्छे रहे, तो ऐसा हो सकता है कि आपको शार्दुल ठाकुर खेलते हुए नजर आ सकते हैं। अगले अब बात करते हैं मेन पेस ट्रायो की कौन हो सकता है, उसमें एक मोहम्मद शमी। जी हाँ, बुमराह के एब्सेंस में मोहम्मद शमी आपको लीड करते हुए देख सकते हैं पेस अटैक में, और मोहम्मद शमी का चलना बेहद ज़रूरी है। वो नई गेंद से परेशान भी करते हैं, पुरानी गेंद से भी परेशान करते हैं बल्लेबाजों को। उनका जो तेरह test match में उन्होंने England में खेले और अड़तीस विकेट उन्होंने अब तक ले चुके हैं। उनके कुछ पारी भी बल्ले से भी वो अच्छे लंबे लंबे शॉट्स मार सकते हैं, तो मोहम्मद शमी आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं इस Playing 11 में। अगले प्लेयर की बात करें तो है मोहम्मद सिराज। हालिया फॉर्म जैसे मोहम्मद सिराज का चल रहा है, अगर वो वैसे ही फॉर्म के साथ इस मैच में खेलते हैं तो ऑस्ट्रेलिया बल्लेबाजों के लिए एक बहुत परेशानी और सरदर्द की बात हो सकती है, क्योंकि एक तो अपने अग्रेशन की वजह से वो वैसे ही डर का माहौल या कह लीजिए बैट्समैन को चैलेंज करते हैं, बैट्समैन को उकसाते हैं शॉट्स खेलने में या गलती करने पे मजबूर करते हैं, जिसको जो उनको एक और लीथल बना देता है। अगर उनके हम मैच की बात करें England में तो पांच test match में उन्होंने 18 विकेट चटका रखे हैं England में, तो एक ये क्रूशियल प्लेयर हो सकते हैं आपके Playing 11 में। आखिरी प्लेयर की बात करें तो है उमेश यादव। जी हाँ, उमेश यादव आपको एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड करते हैं और उनकी आदत रही कि क्रूशियल टाइम पे वो ब्रेक थ्रू भी दिलवाते हैं। हालांकि जयदेव उनादकट के का भी एक रोल हो सकता था कि वो आखिरी ग्यारहवें नंबर पर वो खेलें, पर उमेश यादव हमें उनसे आगे खेलते हुए नजर आ रहे हैं इस मैच में, और उनका जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा रहा है। दो test match खेले उन्होंने जिसमें उन्होंने नौ विकेट चटकाए England में। तो ये जो ग्यारह सदस्य जो ये ग्यारह Playing 11 है, हमारी टीम ने ऐसा या हमने ऐसा एनालाइज किया कि यही Playing 11 आपको इस मैच में खेलते हुए दिख सकती है। हालांकि थोड़ी ओवल की बात करें तो ओवल जो ग्राउंड है वो फास्ट बॉलर्स को इतना असिस्ट करता नहीं है, स्पिनर ज़्यादा चाहते हैं कि वहाँ पे बॉलिंग करें, उनको जो असिस्ट होता है पिच से वो वो भी का, वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है। पर देखना होगा कि उस टाइम की कंडीशंस कैसी रहती हैं, टेम्परेचर कैसा रहता है। हालांकि उस टाइम पे 17 से 21 डिग्री के अराउंड पे टेम्परेचर रहता है उस ग्राउंड का, तो हो सकता है अगर ग्रीन पिच मिले तो शायद आपको बॉलर्स के, फास्ट बॉलर्स के लिए अच्छा रहेगा, पर बैट्समैन के लिए काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड रहे हैं ओवल पे। तो देखने देखना होगा कि कौन सी टीम किस तरीके से अपनी Playing 11 बनाती है, क्या स्ट्रेटजीज बनाती है कि वो इस मैच में उतरे अपने बेस्ट Playing 11 के साथ। हालांकि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने अब तक 106 मुकाबले खेले हैं, आमने सामने इनका मुकाबला हुआ है Test मैचेस में, जिसमें ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा भारी रहा पलड़ा, जिसमें चौवालीस चौवालीस मैच ऑस्ट्रेलिया ने जीते हैं, बत्तीस इंडिया ने जीते हैं। अब देखना होगा कि इस बार ये मैच जीतकर कौन सी टीम WTC पे अपना जो एक ट्रॉफी कैबिनेट है पूरी वो करती है, WTC का ये मैच जीतकर Test मैच अपने घर लाती है। इंडियन फैंस को बेहद उम्मीद होगी कि जो 2013 के बाद से जो एक भी आईसीसी टूर्नामेंट जीत नहीं पाई है इंडिया, वो इस बार ये जीते। ऐसी और वीडियोस हम आपके लिए लेते ले, ला, लाते रहेंगे। अब WTC का फाइनल मुकाबला आ रहा है, हम ऑस्ट्रेलिया की भी बात करेंगे, वो वीडियोस बनाते वीडियोस बना आपके सामने लाएंगे। और भी वीडियोस हमारे चैनल्स में इससे रिलेटेड आप जरूर देखिए। हमारी टीम जो क्रिकेट अपडेट्स है वो लेके आते रहेगी। अभी के लिए इतना ही, आपका दिन शुभ हो।